नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल alltechnicalsolution में। तो दोस्तों, अगर आपके पास videocon d2h का डिश का कनेक्शन है और उसके सिग्नल अगर लॉस्ट हो गए हो तो आप घर बैठे अपने मोबाइल के जरिए किस तरह से अपने videocon के डिश के सिग्नल्स फाइंड करके इसे सेट कर सकते हैं, ये हम आज की वीडियो में आपको यहाँ पे डिटेल में बताने वाले हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको ये Satellite director नाम का ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके लेना है। ये आपको प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों फिलहाल तो मैं इसे ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है। तो दोस्तों आपको इसे ओपन करने के बाद सबसे पहले अपने मोबाइल का जो लोकेशन का ऑप्शन है उसे यहाँ से ऑन करके लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे ऑन करके लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको फिर से बैक इसी पेज पे आना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको अपने डिश के सिग्नल यहाँ पे सेट करने हैं तो आपको थ्री स्टेप्स फॉलो करने होंगे। स्टेप नंबर वन होता है सैटेलाइट सेट करना, स्टेप नंबर टू होता है एलिवेशन और स्टेप नंबर थ्री होता है एजीम्यूट सेट करना। ये सब मैं आपको डिटेल में यहाँ पे बताने वाला हूँ। लेकिन यहाँ पे आपको स्टेप नंबर वन यानी कि सैटेलाइट सेट करने के लिए राइट हैंड साइड के अपर कॉर्नर में जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं वहाँ पे आपको क्लिक करके लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको सबसे ऊपर स्क्रीन का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको वहाँ पे क्लिक करके लेना है। तो मैं यहाँ पे स्क्रीन्स के ऊपर क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद मेरे सामने थ्री ऑप्शंस आ गए। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले सैटेलाइट सेट करना है, इसलिए मुझे यहाँ पे सैटेलाइट्स के ऊपर क्लिक करके लेना है। तो मैं यहाँ पे सैटेलाइट्स के ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद मेरे सामने बहुत सारी बड़ी सैटेलाइट्स की लिस्ट यहाँ पे आ गई है। तो मुझे videocon d2h के लिए यहाँ पे 88 डिग्री ईस्ट या एस टी टू नाम का सैटेलाइट यहाँ पे सेट करके लेना है। तो मैं इस लिस्ट में 88 डिग्री या एस टी टू ये सैटेलाइट यहाँ पे सर्च करके लेता हूँ। तो दोस्तों मुझे यहाँ पे 87.99 मतलब 88 यानी कि एस टी टू ये सैटेलाइट यहाँ पे मिल गया है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करके इसे यहाँ पे सिलेक्ट करके लेता हूँ, जो कि हमारा स्टेप नंबर वन यहाँ पे पूरा हो गया। उसके बाद दोस्तों हमारा स्टेप नंबर टू और थ्री करने के लिए हमें फिर से एक बार थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करके लेना है। तो मैं फिर से इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करता हूँ और फिर से यहाँ पे स्क्रीन्स के ऊपर क्लिक करता हूँ, लेकिन इस बार मुझे यहाँ पे नीचे डायरेक्टर के ऊपर क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टर के ऊपर क्लिक करके लेता हूँ। उसके बाद इस तरह का एक पेज हमारे सामने यहाँ पे आने वाला है। तो आपको यहाँ पे सबसे नीचे एलिवेशन और एजिम्यूट ये ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि आपको एलिवेशन एजिम्यूट मिल गए हैं। तो सबसे पहले हमें एलिवेशन का सेटिंग करना है, जो कि हमारा स्टेप नंबर टू है। हमारा एलिवेशन है वो है 64.7 डिग्री। तो इसे सेट करने के लिए हमें अपने डिश के पिछले हिस्से में जाना होगा, जहाँ पे हमें मेजरमेंट्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पे हमें 67 डिग्री जो कि हमारा इंक्लिनेशन हमें यहाँ पे मिला है उसे यहाँ पे एडजस्ट करके फिर से नट बोल्ट को यहाँ पे टाइट करके लेना है। दोस्तों बहुत ही सिंपल है, ये आपका टू नंबर का स्टेप यानी कि एलिवेशन का सेटिंग यहाँ पे पूरा हो गया। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री नंबर का जो स्टेप है वो है एजिम्यूट का, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, वो यहाँ पे सेट करना है। तो वो है 143। तो इसे सेट करने के लिए आपको यहाँ पे कंपास की ज़रूरत पड़ने वाली है। दोस्तों बहुत ही सिंपल है, आप सिर्फ ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल को अपने हाथ में हॉरिजॉन्टल पकड़ के अपने डिश के एग्जैक्टली ऊपर इस तरह से खड़े होना है। लेकिन उससे पहले आपको नीचे वाले सर्कल में डिश के हैंड का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो लाना है और आपको ऊपर वाले सर्कल में ये जो ब्लू डॉट है वो इस सर्कल में लाना है। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल को थोड़ा सा राइट में रोटेट करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन भी दिया है। तो मैं धीरे धीरे से अपने मोबाइल को यहाँ पे राइट में रोटेट करते जाता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो मैं नीचे वाला पॉइंट यहाँ पे वैसे ही एडजस्ट करके रखता हूँ और ऊपर का जो पॉइंट है वो मैं इस सर्कल में ले लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे डिश की सही डायरेक्शन मिल गई, तो मुझे इसी डायरेक्शन में अपने डिश को सेट करके लेना है। तो इसके लिए मुझे अपना डिश थोड़ा सा यहाँ पे राइट में रोटेट करना पड़ेगा और इस ब्लू लाइन के साथ अलाइन करना पड़ेगा। और जैसे ही मैं इसे अलाइन करता हूँ मेरे डिश के सारे सिग्नल्स यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये हमारा स्टेप नंबर थ्री ये भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है।